तो Government Polytechnic College में Admission लेने वाले हो, इस वीडियो में आपको पता चलेगा कि उसमें खर्चा कितना होने वाला है, मतलब फीस और जितना भी hostel charges, examination fees, registration fees और क्या जितना भी सारा खर्चा होने वाला है, इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे। तो hello guys, welcome back to new video. मेरा नाम है Manish Mahato और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप झारखंड के किसी भी Government Polytechnic College में अगर आप Admission ले रहे हो तो उसमें आपका खर्चा कितना आने वाला है। तीन साल पॉलिटेक्निक कर रहे हो उसमें, वही अगर आप दो साल पॉलिटेक्निक कर रहे हो, मतलब लेटरल एंट्री से अगर आप Admission ले रहे हो तो पहला दो साल का ऐसे गिन सकते हो, लास्ट ईयर का मत गिनना और क्या, क्योंकि फर्स्ट ईयर का खर्चा मतलब फर्स्ट ईयर का जितना भी रेगुलर वाले Admission लेने वाले हैं और लेटरल एंट्री से जितना भी Admission लेने वाले हैं उनका फर्स्ट ईयर का दोनों का सेम ही रहेगा, बाकी नेक्स्ट ईयर से मतलब इक्वल हो जाता है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो इससे पहले अगर आपको जानना हो कि झारखंड में Top Government Polytechnic Colleges कौन कौन सा है, तो इसके ऊपर भी एक वीडियो बना हुआ, वो जाके देख सकते हैं। तो चलिए आप आगे बात कर लेते हैं कि आपका खर्चा कितना आने वाला है। तो सबसे पहला तो आप अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करोगे जो कि वन थाउजेंड लगेगा, जिसमें कि आपको ओबीसी, एस टी, एस सी कोई भी कैटेगरी से मतलब नहीं है, सबको एक हज़ार लगने वाला है। तो ये हो गया पहला आपका जो लगने वाला है पैसा कॉलेज में। ये आपका ऑनलाइन कटेगा, जैसे कि आप मतलब अलॉटमेंट लेटर बहुत कोई डाउनलोड भी कर चुके होंगे तो पैसा पे कर चुके होंगे, तो आपका एक हज़ार यहाँ चला गया। उसके बाद आपका कॉलेज में फीस लगने वाला है। ये आप आपका सीट किस पे अलॉट हो रहा है उस पर डिपेंड करता है, मतलब आपका सीट कैटेगरी क्या है। अगर आप ओबीसी अनरिजर्व सीट आपको मिल रहा है या फिर ओबीसी से सीट मिल रहा है या ईडब्ल्यूएस से सीट मिल रहा है तो आपका अठारह सौ पाँच रुपया खर्च होने वाला है कॉलेज के Admission में। अभी जो लेटरल एंट्री में Admission लेंगे वो भी, जो रेगुलर से Admission लेंगे वो भी। उसके बाद जो एस टी एस सी से है उनको चार सौ पाँच रुपया लगने वाला है कॉलेज के Admission में फर्स्ट ईयर में। ये फर्स्ट ईयर का बात कर रहा हूँ जो आप पहली बार Admission कराने जा रहे हैं। अब जितने भी गर्ल्स स्टूडेंट्स हैं जो कि वुमेन्स पॉलिटेक्निक में Admission ले रही है या फिर नॉर्मल जो Government Polytechnic Colleges है उसमें Admission ले रही है, दोनों जगह उनका फीस एक ही लगेगा। तो जितने भी वुमेन्स वुमेन्स हैं और जितने भी टी एफ डब्ल्यू कोटा के हैं उनको चार सौ पाँच रुपया लगने वाला उनको भी, और एस टी एस सी को भी जैसा कि मैंने बताया चार सौ पाँच रुपया और इनको भी चार सौ पाँच रुपया। तो ये हो गया। अब नेक्स्ट जो खर्चा होने वाला है ये मतलब कॉलेज को में जब आप Admission करवाने जाओगे सारे डॉक्यूमेंट्स लेके, उसके ऊपर भी एक वीडियो बना हुआ है कि कौन कौन सा डॉक्यूमेंट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स आपको लगने वाला है, तो उसके ऊपर एक वीडियो बना हुआ। बाकी आपका अलॉटमेंट लेटर में भी दिया हुआ रहेगा कौन कौन सा डॉक्यूमेंट लेके जाना है और आपका अलॉटमेंट लेटर भी लेके जाना है, तो ये सब लेके जाना है Admission करवाने। उसके बाद आपका Admission जब हो जाएगा उसके बाद जब आपका एग्जाम का टाइम आएगा, एग्जाम का टाइम आने से पहले आपका रजिस्ट्रेशन होता है, रजिस्ट्रेशन फी लगेगा जो कि आपको बोर्ड को देना पड़ता है। ये बोर्ड मतलब जो आपका झारखंड यूनिवर्सिटी ऑफ टेक्नोलॉजी है उनको पे करना पड़ता है। और उसको पे करने के लिए आपको पंजाब नेशनल बैंक से चालान कटाना होगा। चालान का पीडीएफ आपको Telegram group में मिल जाएगा। जो चालान कटाना होगा वो पंजाब नेशनल बैंक से कटाना होगा, वो पैसा जाएगा आपके बोर्ड के पास। और जी ये फर्स्ट अलॉटमेंट लेटर फी ये तो डायरेक्टली ऑनलाइन कट रहा है आपका अलॉटमेंट लेटर डाउनलोड करने के टाइम। बाकी जो ये कॉलेज फीस है ये कॉलेज में जाके आपको पे करना होगा। कॉलेज में ऐसा कैश तो चलता नहीं है, बहुत सारे कॉलेज में ऑनलाइन हो जाता है, बाकी बहुत सारे कॉलेज में वहाँ भी आपको जो कॉलेज का अकाउंट है उसमें उसके ऊपर आपको चालान कटाना होगा। तो ये आप कॉलेज जब जाओगे तो वहाँ आपको पता चल जाएगा तो वहाँ कौन सा बैंक है जो सामने बैंक है, मतलब आपको पता चल जाएगा कॉलेज के वहाँ स्टूडेंट से पूछेगा। तो ये हर कॉलेज में सब कॉलेज का अकाउंट अलग अलग बैंक में होता है, तो ये मतलब डिपेंड करता है कि आपको उस कॉलेज में Admission करवाने जा रहे हो। बाकी अब बात कर लेते हैं रजिस्ट्रेशन का। जो एग्जाम से पहले आपका जो रजिस्ट्रेशन होगा बोर्ड में, वो बोर्ड आपको जेयूटी में रजिस्ट्रेशन करवाना होगा। उसके लिए आपको लगेगा तीन सौ पचास रुपया।
ये सारे बच्चों को सेम लगेगा, चाहे आप किसी भी ये से हो, कैटेगरी से हो, कोई भी सीट मिला हुआ हो, इसमें आप सबको तीन सौ पचास रुपये लगने वाला है रजिस्ट्रेशन में। उसके बाद जब आपका एग्जाम होगा फर्स्ट सेमेस्टर का, और जब भी मतलब एग्जाम होगा, ये मतलब कॉलेज जो फीस था ये साल में एक बार देना था, और जो रजिस्ट्रेशन फी था वो पूरे मतलब पूरे कोर्स में एक बार देना था। उसके बाद जो आपका एग्जाम फी होने वाला है ये आपको लगने वाला है हर सेमेस्टर में दो बार, मतलब जितने बार एग्जाम होगा उतना बार। तो सेमेस्टर वन में जब आपका एग्जाम होगा उस टाइम आपको लगेगा बारह सौ रुपया, और सेमेस्टर टू में जब आपका एग्जाम होगा उस टाइम भी लगेगा आपको बारह सौ रुपया। और जो सेमेस्टर वन में जिनका बैक लग जा रहा है किसी पेपर में, वो अगर फिर से जब सेमेस्टर वन का एग्जाम होगा या फिर जब भी बैक पेपर का एग्जाम होगा उस टाइम अगर एग्जाम देने जाएंगे तो एक सब्जेक्ट का उनको पाँच सौ रुपया लगेगा एग्जामिनेशन फी। दो सब्जेक्ट में अगर बैक लग, दो सब्जेक्ट का अगर एग्जाम दे रहे हैं तो उनको सात सौ पचास रुपया लगेगा। तीन सब्जेक्ट या तीन सब्जेक्ट से ज़्यादा है तो उनको फिर बारह सौ रुपया लगेगा। तो ये बैक जिनका लग जाएगा फर्स्ट और सेकंड सेमेस्टर का एग्जाम में, या फिर आगे भी तो किसी सेमेस्टर में बैक लग जाता है तो उसमें फिर आपको अलग से बैक पेपर का एग्जाम देना पड़ता है, उसमें आपका अलग से फी लगने वाला है। तो इसको हम लोग बैक पेपर वाला गिनने वाले नहीं है कि नॉर्मली गिनते हुए चलते हैं। तो एक सेमेस्टर मतलब एक फर्स्ट ईयर में जो आपका अलॉटमेंट लेटर वो लग गया पैसा। उसके बाद कॉलेज का फीस आपको साल में एक बार देना पड़ेगा। उसके बाद एग्जामिनेशन फीस आपको साल में दो बार देना पड़ेगा, दो सेमेस्टर होता है तो दो बार देना पड़ेगा। तो ये हो गया टोटल आपका। तो जितने भी ओबीसी और अनरिजर्व सीट में जा रहे हैं या ईडब्ल्यूएस सीट में, उनको रुपया लग रहा है, मतलब पूरे साल का एक फर्स्ट ईयर का।
पाँच हज़ार पाँच सौ पचपन।
उसके बाद जो लोग S T O B S T S C seat में जिनको मिल रहा है उनको
चार हज़ार एक सौ पचपन। और जो गर्ल्स कैंडिडेट हैं जो और टी एफ डब्ल्यू से हैं उनको भी लग रहा है चार हज़ार एक सौ पचपन रुपया।
उसके बाद फिर आप सेकेंड ईयर का बात कर लेते हैं। सेकेंड ईयर में जब भी आप कॉलेज में एडमिशन करवाने जाओगे, मतलब फर्स्ट ईयर में आपका हो गया, सेकंड ईयर में फिर से आपको कॉलेज में एडमिशन करवाना पड़ेगा। उसके लिए मतलब कोई एंट्रेंस एग्जाम नहीं देना पड़ता है, मतलब आपका वैसे ही एडमिशन हो जाता है। तो मतलब एडमिशन फ़ी लगता है सेकंड ईयर में। तो सेकंड ईयर में आपका एडमिशन फ़ी लगने वाला जो अनरिजर्व ओबीसी या ईडब्ल्यूएस कोटा से हैं उनको लगने वाला है दो हज़ार छः सौ पाँच रुपया। उसके बाद जो एस टी एस सी से हैं उनको लगेगा आठ सौ पाँच रुपया। उसके बाद जो गर्ल्स कैंडिडेट्स हैं या फिर टी एफ डब्ल्यू कोटा से जा रहे हैं उनको लगेगा दो सौ पाँच रुपया। ये ये हो गया आपका college admission fee second year में। और सेकंड ईयर में भी आपका एग्जाम होने वाला है, दो एग्जाम होगा, फोर्थ थर्ड सेमेस्टर और फोर्थ सेमेस्टर। तो वापस से आपको फिर दो सेमेस्टर जब एग्जाम होगा तो एग्जामिनेशन फी लगेगा। बाकी रजिस्ट्रेशन फी एक ही बार लगना था जो कि फर्स्ट ईयर में लग गया, उसके बाद आपका रजिस्ट्रेशन फी नहीं लगेगा। तो वापस से जो थर्ड सेमेस्टर फोर्थ सेमेस्टर का एग्जाम होने वाला है सेकंड ईयर में, उसमें भी आपका लगेगा दो हज़ार चार सौ रुपया। मतलब एक एग्जाम एक बार एग्जाम दीजिएगा, मतलब थर्ड सेमेस्टर में जो एग्जाम फी लगेगा वो बारह सौ रुपया लगेगा, फिर फोर्थ सेमेस्टर में जो एग्जाम फी लगेगा वो बारह सौ लगेगा। तो टोटल हो गया आपका चौबीस सौ रुपया। तो अब टोटल कर लेते हैं सेकंड ईयर में आपका कितना लगने वाला है। सेकंड ईयर में फिर आपका लगेगा, मतलब जितना भी अनरिजर्व कोटा से हैं उनको मतलब अनरिजर्व सीट ओबीसी और ईडब्ल्यूएस हैं उनको लगने वाला पाँच हज़ार पाँच रुपया लगने वाला है उनको। और जो लोग एस टी एस सी से हैं उनको लगने वाला है तीन हज़ार दो सौ पाँच रुपया। उसका जो गर्ल्स कैंडिडेट्स हैं और टी एफ डब्ल्यू कोटा से हैं उनको लगने वाला है दो हज़ार छः सौ पाँच रुपया। ये पूरे साल का हो गया। अब ये जैसे पहले बताया था एग्जाम फीस जो लगने वाला है वो आपको बोर्ड को जाएगा, कॉलेज में एडमिशन फी लगने का, ये दोनों पे अलग अलग करना है, मतलब टोटल खर्चा मैं बता रहा हूँ। इसी तरह जैसे सेकंड ईयर में आपका खर्च हुआ वैसे ही आपका थर्ड ईयर में भी खर्च होने वाला है, क्योंकि उसमें भी दो सेमेस्टर एग्जाम होगा और कॉलेज में एडमिशन फी लगेगा। तो ये दोनों मतलब फिर कॉमन हो गया, उसमें भी थर्ड ईयर में भी जितना आपका सेकंड ईयर में फीस लगा उतना थर्ड ईयर में भी उतना ही फीस लगने वाला है। तब टोटल अगर आप ऐड कीजिएगा सिर्फ कॉलेज फीस और एग्जामिनेशन फीस, जो कि सारे बच्चों को लगना है, तो आप घर से घर में रहे हो, घर से अगर आप कॉलेज जा रहे हो तो भी आपको लगेगा, हॉस्टल में रह रहे हो तो भी आपको लगेगा, अगर वहाँ कोई रूम लेके रह रहा है तो, तो भी उनको लगेगा। तो ये जो खर्चा होने वाला है वो जो ओबीसी और अनरिजर्व कोटा से हैं या फिर ईडब्ल्यूएस कोटा से उन, उनको लगने वाला है पंद्रह हजार पाँच सौ पैंसठ रुपया। अब उसके बाद जो S T S C quota से हैं उनको लगने वाला है दस हज़ार छः पाँच सौ पैंसठ रुपया, दस हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपया। उसके बाद जो गर्ल्स कैंडिडेट्स हैं और जो टी एफ डब्ल्यू कोटा से हैं उनको लगने वाला है नौ हज़ार तीन सौ पैंसठ रुपया। अब ये जो टोटल है ये पूरा मतलब तीनों साल का है, कॉलेज का admission fee, examination fee, registration fee, ये सब। आप आप जिस कोटा जिस जैसा सीट आपको टाइप मिल रहा है उसके हिसाब से आप देख लेना कि आपको कितना लगने वाला है। उसके बाद आप बात कर बैक एग्जाम का तो बता दिया, आप जिनको बैक पेपर लगेगा उनको अलग से पैसा देना पड़ेगा, मतलब एग्जामिनेशन फी देना पड़ेगा। उसके बाद आप बात कर लेते हैं कि आपका रेंट अगर ले लीजिएगा या हॉस्टल मिलता है उसका कितना चार्जेस आने वाला है। अगर आप हॉस्टल मिल जाता है कॉलेज का तो सारे कॉलेज जितना भी गवर्नमेंट कॉलेज है सबका हॉस्टल फी लगभग एक ही रहता है, जो कि ग्यारह सौ से बारह सौ रहेगा एक साल का, मतलब पूरे साल, मतलब जब आप एडमिशन करवाने जाओगे तभी आपका लगेगा। फर्स्ट ईयर में हो सकता है ना मिले क्योंकि फर्स्ट सेम में थोड़ा टाइम लग जाता है, तो सेकंड सेम तक आते आते मिल जाएगा, तो अलग से हॉस्टल फी देना पड़ेगा आपको, तो उसमें हो सकता है कम लगे। बाकी एक साल का अगर मतलब अप्रॉक्स ले तो ग्यारह सौ या चलिए बारह सौ ले लेते हैं, जो कि आपका लगने वाला है एक साल में हॉस्टल फी। अगर वही आप रूम लेके लीजिएगा शेयरिंग करके, मतलब दो चार दोस्त मिल के अगर लीजिएगा आमने सामने, तो आपका मतलब कोई भी सिटी में रहे ज़्यादा से ज़्यादा आपका बारह सौ या पंद्रह सौ जाएगा। अगर आप थोड़ा अच्छा खासा रूम लेते हैं तो दो हज़ार भी जा सकता है, लेकिन मतलब अप्रॉक्स बारह सौ लेके चलते हैं क्योंकि एक हज़ार तक भी मिल जाएगा हो सकता है कोई कोई जगह पे, तो अप्रॉक्स बारह सौ लेके चलते हैं। तो ये आपको हर पर मंथ लगने वाला है, तो बारह सौ अगर पर मंथ लीजिएगा तो आपका साल में चौदह हज़ार चार सौ रुपये लग जाएगा। तो इसको अगर आप ऐसे बचा भी सकते हो, जैसे कि गर्मी छुट्टी या फिर कोई छुट्टी आ जाता है एक दो महीने के लिए आप अगर घर जा रहे हो, जिसमें कि बीच बीच में अगर एक दो बार कभी कॉलेज आना पड़ गया तो ऐसा आ सकते हो। लेकिन अगर आप एक दो महीने के लिए एक महीने के लिए घर चले जा रहे हो तो इस तरह मतलब आप लोग दो चार मतलब अलग अलग जो रूम में रह रहे होगे दोस्त, वो लोग एक रूम में अपना सामान रख के ऐसे जा सकते हो खाली करके, तो उसमें आपका रेंट बच जाएगा। मतलब एक थोड़ा आइडिया शेयर कर दे रहा हूँ। तो बहुत लोग अगर मतलब कुछ ज़्यादा टाइम के लिए अगर घर चले जा रहे हैं तो वो लोग मतलब ऐसे अपना सामान दूसरे के रूम में रख के जा सकते हैं, तो उनको फिर रेंट नहीं देना पड़ेगा, मतलब बारह का बारह महीना। लेकिन उसमें एक और प्रॉब्लम आ जाएगा, जब आप वापस आओगे तो आपको अगर वो खाली नहीं मिला तो दोबारा से आपको खोजना पड़ेगा थोड़ा। बाकी अगर आप अब बात कर लेते हैं कि आपका खाने का खर्चा, हॉस्टल में अगर कॉलेज हॉस्टल में रहोगे, अगर वहाँ आप मेस ज्वाइन करते हो तो आपका बाईस सौ से पच्चीस सौ तक लग जाएगा। तो इसमें हम लोग अप्रॉक्स मान लेते हैं तेईस सौ लग रहा है, तो ये आपका पर मंथ लगने वाला है तेईस सौ रुपया। अब आप इसमें बहुत सारा मतलब ऐसा भी होता है कि आपका मतलब जिस दिन नहीं खाते हो उस दिन का पैसा नहीं देना पड़ता है, तो किसी दिन बाहर खा ले रहे हो या फिर किसी दिन मतलब घर चले जा रहे हो, तो वो सब मतलब ऐड मतलब हम टोटल अब ये मैंने बारह महीने का ऐड कर दिया है जो कि हो रहा है सत्ताईस हज़ार छः सौ रुपया। लेकिन बारह का बारह महीना कोई मेस में खाता नहीं, बहुत टाइम घर चला जाता है, तो वो मतलब आप डिपेंड करता है कि आप कितने दिन नहीं खा रहे हो, तो ये और कम हो जाएगा, मतलब ये टोटल नहीं है। वही अगर आप खुद से खाना बना के खाओगे तो ज़्यादा से ज़्यादा एक हज़ार खर्च होगा, जो मतलब नॉर्मल अगर आप घर से मतलब कुछ सामान ले आते हो जैसे चावल दाल ये सब अगर घर से ले आते हो तो आपका एक हज़ार लगभग खर्च होने वाला है।
अगर आप सब कुछ यहीं पे खरीद के खाओगे तो ज़्यादा से ज़्यादा पंद्रह सौ खर्च होगा, अगर मतलब बारह सौ से पंद्रह सौ खर्च हो सकता है। तो इसमें अगर हम अप्रॉक्स मान लें कि बारह सौ पचास रुपये खर्च हो रहा है, तो पूरे अगर बारह का बारह महीना अगर आप खाओगे तो पंद्रह हज़ार रुपये आपको खर्च होगा। तो ये आप सबका अब अलग अलग ये कौन कैसे रह रहा है ये डिपेंड करता है उस पर। तो आपको उम्मीद है ये वीडियो थोड़ा इन्फॉर्मेटिव लगा होगा, आपको पता चल गया होगा कि आपका कितना खर्च आने वाला है। आप अपने हिसाब से जोड़ लेना। अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपको कॉलेज में लगने वाला है पंद्रह हज़ार पाँच सौ पैंसठ रुपया। उसी तरह फिर आपका मेस और हॉस्टल ये सब का खर्चा तो सबका एक ही आने वाला है, उसमें कोई कैटेगरी पे अलग अलग होता नहीं है। बाकी एस टी एस सी का अलग फीस बता दिया मैंने, उसके बाद फिर गर्ल्स कैंडिडेट्स का भी बता दिया और टी एफ डब्ल्यू कोटा से भी बता दिया उनका कितना कॉलेज में लगने वाला है। बाकी रहने खाने का तो सबका एक ही लगने वाला है। ऊपर से जो गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं उसमें जो नॉर्मल गवर्नमेंट कॉलेजेस हैं, वुमेंस कॉलेज में तो वुमेंस को, लड़की लोग को हॉस्टल मिल जाता है, लेकिन जो ऐसे रेगुलर कॉलेजेस हैं जिसमें गर्ल्स और बॉयज़ दोनों पढ़ते हैं उसमें गर्ल्स को हॉस्टल अलॉट नहीं होता है, तो उनको रूम में ही रहना पड़ेगा, मतलब रूम रेंट ही देना पड़ेगा। और वहाँ पे उनको अगर खुद से खाना बना सकती है तो बना सकती है, नहीं बना सकती तो वहाँ पे भी आमने सामने आपको मेस मिल जाएगा या टिफ़िन सर्विसेज मिल जाएगा, पता करना वहाँ जाके आपको पता चल जाएगा। अगर कोई प्रॉब्लम होता है तो वहाँ वहाँ के सीनियर से बात कर सकते हो, जो लोग वहाँ पर सीनियर्स हैं तो उनसे पता कर सकते हो कि वो लोग कहाँ रह रहे हैं, या फिर उनको मतलब वो अगर उन लोग को मतलब बेसिकली पता रहता है कि अगर टिफ़िन सर्विसेज नहीं भी लिए हैं तो उन लोग को पता रहता है कि क्योंकि उनके सर्कल में बहुत कोई ऐसा होगा ना कि वो टिफ़िन सर्विसेज ले रहा हो, तो उससे आपको पता चल जाएगा। और अगर कोई हेल्प चाहिए होगा तो नीचे Telegram group का लिंक मिल जाएगा, जिसमें कि बहुत सारे कॉलेजेस मतलब लगभग सारे कॉलेजेस के स्टूडेंट ज्वाइन किए हुए हैं और चार हज़ार से ज़्यादा मेंबर्स भी हैं। तो कोई भी प्रॉब्लम हो तो वहाँ जाके पूछ सकते हो, आपको मतलब पता चल जाएगा कोई भी कॉलेज के बारे में कुछ भी इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा तो। बाकी मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अगर आप वीडियो एंड तक देख रहे हो तो नीचे एक इमोजी कमेंट कर देना, और अगर वीडियो में कुछ इन्फॉर्मेटिव और कुछ अगर पूछना हो तो नीचे कमेंट करके पूछ सकते हो, मेरे से पूछना हो तो। बाकी आपको और दूसरे कॉलेजेस के बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए होगा तो Telegram group ज्वाइन कर लेना, वहाँ जाके पूछ लेना, आपको जरूर पता चल जाएगा। तो मिलेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।